जैबुजरंग वली की दोस्तों, कैसे हो आप सब, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है, आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में, आज मैं फिर आपके सब के सामने हूँ, आज की वीडियो में हम बात करेंगे, खुब पैसा कमाना है, तो इस जगर रख दे, पांच भूलें, साथी साथ कमेंट बॉक्स में लिखें, जै बजरंग बली, छोटी लाइची लगबख हर घर की रसोई में मौजूद है, बलकि जीवन में भी हर किसी के लिए मौजूद रहती है, नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुती जवर्दस वीडियो लेकर आए तो इस जगर रख दे पांच लाइची, पैसों से भर जाएगा आपका घर, आज की वीडियो में हम आपको कुछ खास उपाय बताएंगे, इन उपाय बताने के बाद आप हैरान हो जाएंगे कि आपके लिए ये बहुती फाइदर्मत हो सकती है छोटी सी इलाइची, अगर आप अपना घर और अपने तिजोरी को नोटों से बड़ा रखना चाहते हैं तो आप एक उपाय अवश्य करना चाहिए, आपको पांच छोटी इलाइची अपने पर्स में रखने चाहिए और ये बहुती आसान और अच्छोग उपाय है, इस उपाय को आप एक बार जिस द मुसार, आज मैं आपको इलाइची के उपाय बता रहा हूँ, जो आपको जीवन में सुक्र और संपत्ति को बढ़ाने का काम करेंगे, अगर आप बात की जाए शुक्र के उपाय के बारे में, तो अगर आप शुक्र ग्रह को अच्छा रखना चाहते हैं, यानि कि जिस किसी व्यक्ति का शुक्र अच्छा रहता है, उसको कभी भी पैसों के संबंद में कभी भी कोई चिंता नहीं होती है, उसे हर प्रकार के शुक्र सुविदा और आराम मिलता है, क्योंकि शुक्र को हम ऐसा आराम देने वाला, शुक्र संपर्दी देने वाला ग्रह मानते हैं, जो क आप सभी के लिए फाइदेवन होता है दोस्तों सुक्र सम्रद्धी और धन हर जगती चाहता है अगर आप खूब सारा पैसा चाहते हैं वंगला गाड़ी सब चाहते हैं तो आपको अपने शुक्र ग्रय को मजबूत करना चाहिए क्योंकि शुक्र ग्रय हर प्रकार का सुक दे करने कंगे तर उसे उबाल ले फिर इस पानी को अपने नहगोब करने मिला करके श्नान करे श्नान करते वक्त पवित्रता का ध्यान रखे वह आंसे जुड़े मामले हो ए धंसंबंदी मामले हो यह उपाइब बहुत ही लावकारी है तो इस उपाइबने वाले भीट तो वह क्या करना चाहिए इस उपाई को आपको रात को करना है रात को सोने से पहले एक हरेरंग का कपड़ा लेना है आप चाहिए तो छोटा कपड़ा भी ले सकते हैं हरेरब का कपडा लेने के बाद आपको एक छोटी सी आमसी दिछने वाली किसी इलाइची को आपको suffering बान्ध लेना है इसके बाद आपको अपने तक्ये के निचे इसे रख लेना है और अगले दिन आप इस इलाइची को किसी भी गरीब यक्ति को खाने को दें यह उपाय आप कर सकते हैं किशी भी दिन, खासकर से वेर्वार के दिन, इससे आपके नोकरी में उन्नती और आपके पास धन प्राक्ती के योग बनते हैं, यह बहुतिक और सटीग हर प्रकार की आपको सुक सुविदा मिलने लगती है, यह बहुती आसान लेकिन कारगर उपा इनमें से आप किसी भी व्यक्ति को ढूंड सकते हैं, यानि कि किसी भी व्यक्ति के साथ आप यह उपाय कर सकते हैं, कोई गरीब दलित या दरिद्र व्यक्ति आपको मिल जाता है, तो आपको उसे एक शिक्का दान करना है, साथ ही कुछ इलाची के खाने के लिए दाने भी दे दोस्तो कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिके और वीडियो को जुरूर लाइक करें आप चाहें तो उस दरिद्र व्यक्ति से पहले ही बात बोल सकते हैं कि कल मैं आपको एक सिक्का और यह कुछ दूँगा आप मुझे यह सिक्का वापस कर देना आप उसके ब बार कारें बनते बनते रुख जाते हैं काम विगड़ जाते हैं आपके मन में जो इच्छा थी वे आप दवी की दवी ही रह गई है तो इस उपाय को अवश्य करना चाहिए अगर आप किसी महत्वण कारें से भी बार जा रहे हैं तब भी आप इस उपाय को कर सकते हैं आप आपको क्या करना है प्रात्यकार उठ जाने के बाद आपको तीन इलाइची लेनी है तीन इलाइची लेने के बाद आपको अपने दाए हाथ में से ले लेना है दाए हाथ में लेने के बाद आपको अपनी मुठी में इसको बंद कर लेना है और आपको श्री श्री बोलना है श कि इस भी कारे पर जा रहे हैं, जो भी काम के बारे में आप तो आप करते हैं, इस उपाय से आपको सपलता जरूर मिलेगी, कितनी बार आपके विवाम में बिलंब हो हो रहा है, तो यह उपरियोग आपको शुकल पक्ष के परफम गुरुवा को करना चाहिए, क्योंकि हम जान पक्स आता है किसी भी मह directors का उसमें आपको प्रतम यानिस फ़ला जो गुरुवार पड़ेगा यह उप़ाईन आप यह क्या करना है और यह क्या जाये और गुरुवार की शाम को आप किसी मंदिर में जाना है और मंदिर में जाने के बाद आपको दो इलाइची लेनी है इसके बाद आपको पांस प्रकार की मिठाई खरीदनी है और इसके बाद इसके साथ ही आपको एक दीपक भी खरीद लेना है आप जो दो इलाइची लेकर आए थे जो आपने इसे खरीदा था इ तो दिदेशी गी डाल दे, अब आपको मंदिर में जाने के बाद आपके पास एक डीपक है जिसमें दो हरी इलाइची हैं और पांस तरह की मिठाई हैं, पांस तरह की मिठाई में आप कुछ भी ले सकते हैं, जैसे कि लड़ू, इमर्ती, बर्फी या किसी प्रकार की पांस त उपाय को गुरुवार को करें, और यदि आपके शाधी सुधा जिंदगी में कोई प्रवस्टर प्रव्लम आ रही है, तो आप इस उपाय को शुकरवार के दिन करें, यदि शाधी में आ रही बादाव को दूर करना चाहते हैं, अगर पती-पत्नी के बीच प्रेम संबंद स्थापित करना चाहते हैं, तो यह उपाय बहुत ही आसान है, अगर आप किसी का भी वशी करना चाहते हैं, वसमें अगर आपने पती या पत्नी को करना चाहते हैं, क्योंकि अगर आपका आप से प्यार कम हो गया है, तो आपको श्री किशन का स्मर्ण मंतर करना चाहिए, य आपके बीच में बहुत ही जल्दी सामज़से हो जाएगा और आपसी प्यार भढ़ने लगेगा। जदि आप ऐसा नहीं कर पाते हैं या आप नहीं करना चाते हैं तो इसके लिए आप एक और उपाय कर सकते हैं। रविवार को भी आप ये उपाय कर सकते हैं। अगर आप सफलता पाना चाते हैं तो सूकलपक्षम के पहले विरस्पतिवार यानि गुरुवार को सूर्य अस्त होने से ठीक आजा गंता पहले पांच अलग अलग प्रकार की मिठाई ले और इसे पीपल के विर्ष के नीचे अ पढ़ाई के परती काम ना करते हुए इसे वहां रख दे और घर आते समय पीछे मुड़ करके ना देखें। इस प्रकार बिना कर्म तूटे ये उपाय आपको तीन ब्रस्पतिवार तक करना है। इसके अलावा एक और प्रयोग भी आप आजमा सकते हैं। अगर पढ़ाई करना है। इसके लिए वह क्या करना है कि आपको बिना कोई कर्म तूटे पांच गुरुवार तक लगातार ये उपाय करना है। किसी गरीब व्यक्ति को कम से कम पांच बार आपको दूद्ध पिलाना है। इस उपाय से आपको लाब अवश्य होगा। अगर बात की जाए ल बेतनिया प्रमोशन नहीं मिल रहा है तो इस उपाय को आप अवश्या आजमाएं आसे ही रोज रात को एक हरे कपड़े में एक हरी इलाइची बंद करके अपने तक्ये के नीचे रख दे और सो जाएं और आपको सुबह उठकर किसी भी बाहर के किसी भी व्यक्ति को आपको य बात की इस वीडियो में मैंने आपको बताया इलाइची के बहुत सारे उपायों के बारे में अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगती है तो आप कमेंट बॉक्स में जय बजनक बली अवशे लिखे और साथी साथ आप मेरी इस वीडियो को लाइक करें और शेयर कर कात होंगी एक और नई वीडियो के साथ तक तक लिए दे में जाता धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय बजनक बली